हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि सभी अच्छे ही होंगे। तो यहाँ पर हम लोग के पास आ चुका है monthly exam, जो त्रिमासिक परीक्षा है class 9th का, ये ओरिजिनल प्रश्न पत्र आ चुका है हिंदी का। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, जो भी विद्यार्थी हिंदी लिए हुए हैं, मातृभाषा जिनका है, वो विद्यार्थी का ओरिजिनल प्रश्न पत्र आ चुका है। तो आप लोग पूरा का पूरा यहाँ पर प्रश्न देख सकते हैं, बिल्कुल ओरिजिनल प्रश्न पत्र आ चुका है हमारे पास। तो चलिए हम लोग वीडियो को पूरा देख लेंगे, वीडियो को पूरा देखना आप लोगों को, और बारी बारी से क्वेश्चन का आंसर हम बताएंगे। आप लोग जानते हैं तो आप लोग कमेंट अवश्य करते चलिएगा। चलिए ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ओरिजिनल प्रश्न पत्र है जो कल आपके एग्जाम में यही प्रश्न 28 तारीख को रहेगा आपके एग्जाम में, सेम टू सेम। ठीक है, चलिए तो हम लोग क्वेश्चन को शुरुआत करते हैं। यहाँ पर प्रश्न यहाँ पर देख सकते हैं दिया गया है प्रश्न 1 से 30 तक के प्रत्येक प्रश्न के साथ 4 विकल्प दिए गए हैं, जिसमें से एक सही है। अपने द्वारा चुने गए सभी विकल्पों को ओएमआर सीट पर नीला या काला बॉल पॉइंट पेन से चिन्हित करना है और किन्हीं 25 प्रश्नों का ही उत्तर देना है। 30 प्रश्न दिया रहेगा ऑब्जेक्टिव का, जिसमें से 25 प्रश्नों का ही उत्तर देना है आप लोगों को। तो आप लोग चलिए अब हम लोग क्वेश्चन तरफ में चलते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। आप लोग जानते हैं कि हमारे चैनल पर कोई फेक प्रश्न पत्र नहीं दिया जाता है, बिल्कुल ओरिजिनल प्रश्न पत्र यहाँ इस चैनल पर प्रोवाइड कराया जाता है। ठीक है, चलिए तो जो विद्यार्थी आप लोग लाइक नहीं कर रहे हैं तो लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हर एक सब्जेक्ट का आपको इसी चैनल पर आपको मिल जाएगा। ठीक है, चलिए तो पहला नंबर क्वेश्चन यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दिया गया है कि राजेंद्र प्रसाद के अनुसार नालंदा विश्वविद्यालय में मूल रूप से कितने विषयों की शिक्षा अनिवार्य थी? ए में देखी 4, बी में देखी 5, सी में देखी 6 और डी में दिया कि 7। तो आंसर बताएंगे आप लोग कमेंट में, इसका राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब 5 है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए 2 नंबर प्रश्न दिया गया है कि भगजोगनी, भगजोगनी चूंकि मुंशी जी की गरीब में, गरीबी में पैदा हुई और जा, जामते की माँ के दूध, दूध से वंचित होकर क्या कहलाने लगी। चलिए इसका राइट आंसर बताना है। एम दिया कि टूअर, बी में दिया कि प्यारी, सी में दिया गया कि दुलारी और डी में दिया गया कि लाडली। तो देखिए टूअर कहलाने लगी, क्या कहलाने लगी? तो टूअर कहलाने लगी, यानी कि इसका right answer option number A हो जाएगा। चलिए 2 का ए हो जाएगा। 3 नंबर प्रश्न यहाँ पर आप लोग को ध्यानपूर्वक देखना है। चलिए बताइए आप लोग आंसर क्या होगा। 3 का दिया गया कि कवि केदारनाथ अग्रवाल के अनुसार किस तरह के हिंदुस्तान की उर्वरक भूमि में मान सम्मान, स्वतंत्रता, ज्ञान और खुशियों की फूल खिलेगी, खिलेंगे। चलिए ए में दिया गया कि गुल-, गुलाम हिंदुस्तान, बी में दिया गया कि बीमार हिंदुस्तान, सी में दिया कि परतंत्र हिंदुस्तान और डी में दिया कि आज़ाद हिंदुस्तान। तो इसका सही जवाब हो जाएगा बिल्कुल आज़ाद हिंदुस्तान, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दिया गया है कि निम्नलिखित में कौन एक सू-, सूफी कवि थे। सूफी कवि कौन थे ये बताना है। ऑप्शन यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दिया गया है रैदास, बी में दिया गया है कि गुरु गोविंद सिंह, सी में मंझन दिया गया है और डी में दिया है कि हरिवंश राय बच्चन है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? चार का, चार का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा मंझन, यानी ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है बिल्कुल सही जवाब। ठीक है, चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन में चलेंगे। यहाँ पर 5 नंबर प्रश्न दिया गया है कि पाठशाला में प्र-, प्रस्तुत पाठ टॉल्स्टॉय के घर में घर में लेखक रामकुमार की किस प्रसिद्ध पुस्तक से संकलित हैं? चलिए इसका जवाब बताना है आप लोगों को, जल्दी से बताइए। एम देगा कि एक चेहरा, बी में देखी घर बने घर टूटे, सी में देखी वार्ड नंबर छः और डी में देखी यूरोप के स्केच। तो इसका पाँच का राइट आंसर बताइए क्या होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा यूरोप के स्केच, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया, यहाँ पर देख सकते हैं, दिया गया कि अष्टावक्र शीर्षक पाठ हिंदी साहित्य की किस विद्या में रचित है। एम दिया गया कि रेखा चित्र, बी में कहानी दिया गया है, सी में व्यंग्य दिया गया है और डी में दिया गया कि फीचर। तो आठ छः का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि लेखा चित्र। चलिए अब हम लोग आठ नंबर सात नंबर क्वेश्चन देखेंगे। दिया गया कि गुरु गोविंद सिंह ने 1706 ईस्वी में औरंगजेब को पत्र लिखा जो खूब प्रसिद्ध हुआ, उस पत्र का क्या नाम क्या नाम है? एम देखिए ज्ञान प्रबोध, बी में दिया गया कि जफरनामा, और यहाँ पर सी में देख सकते हैं कि जापू साहिब दिया गया और डी में दिया गया कि विचित्र नाटक दिया गया है। तो सेवन का राइट आंसर क्या होगा? तो हो जाएगा जफरनामा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया सही जवाब, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, आठ नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि जल जल दीदिया सॉरी चल दीदिया चल, उस मोहल्ले में लाल पान की बेगम बसती है, नहीं जानती दोपहर दिन और चौरा चौपहर रात बिजली की बत्ती भग भग कर चलती है। प्रस्तुत कथन कहानी के किस पात्र का है? ए में दिया गया कि जंग की पतोहू का, बी में दिया गया कि बिरजू माँ बिरजू की माँ का, और सी में दिया गया कि मखनी फुआ का, और डी में दिया गया कि चंपिया का। तो एट का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चंपिया का, ठीक है। याद रखिएगा आप लोग ऑप्शन नंबर डी, यही प्रश्न कल रहेगा आपके एग्जाम में, तो आप लोगों को लाइक कर देना है। जो विद्यार्थी अभी तक लाइक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो लाइक सब्सक्राइब जल्दी से कर लीजिएगा बाबू, ठीक है। और आप लोग कमेंट तो कर ही रहे हैं, बहुत अच्छा। यहाँ पर देखिए नाइन नंबर प्रश्न दिया गया है कि कवित्री महा, महादेवी वर्मा के अनुसार जल से भरी बदली का बदली का जल किसके लिए होता है? एम दिया गया कि बदली के लिए, और बी में दिया गया कि ईश्वर के लिए, सी में दिया कि सृष्टि के लिए, और डी में दिया कि आकाश के लिए। तो नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आकाश के लिए, ठीक है, इसको याद रखिएगा। चलिए दस नंबर प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में कौन शीर्षक पाठ लक्ष्मी नारायण सुधांशु रचित हैं? एम दिया कि पलक पावड़े, बी में दिया गया कि रामगीत का मर्म, और सी में दिया गया कि पधारो महारे देश, और डी में दिया गया कि पूरा हिंदुस्तान मिलेगा। तो दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ग्राम गीत का मर्म। ऑप्शन नंबर बी आप लोग याद रखिएगा, दस का सही जवाब हो जाएगा। आप लोग भी कमेंट कर रहे हैं, बहुत अच्छा। यहाँ पर देखिए ग्यारह नंबर प्रश्न है कि कबीर रैदास रचित कितने पद सिखों के पवित्र धर्म ग्रंथ यानी कि गुरु ग्रंथ साहब में भी सम्मिलित हैं। चलिए तो ग्यारह का राइट आंसर क्या होगा? एम देखिए चल चालीस पद, बी में देखिए तीस पद, सी में देखिए पचास पद और डी में देखिए बीस पद। तो ग्यारह का राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा चालीस पद, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखेंगे, बारह नंबर प्रश्न दिया गया कि लेखक रामकुमार के एक रूसी मित्र का क्या नाम था जिसके साथ वे एक बड़ी सी कार में यासमा, यासनामा पोलियाना गए, यासनामा पोलियाना गए। चलिए तो देखो बारह का राइट आंसर क्या होगा, तो बारह का राइट आंसर हो जाएगा यूरा गए थे, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर तेरह नंबर प्रश्न देखेंगे कि कवि हरिवंश राय बच्चन की प्रथम पत्नी का क्या नाम था। एम देखी तेजी बच्चन, बी में देगी कि मनोरमा देवी, सी में देखी श्या-, श्यामा देवी और डी में देगी कि मधुबाला। चलिए तो तेरह का राइट आंसर बताएंगे, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, यानी कि श्यामा देवी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया चौदह नंबर प्रश्न हम लोग देखेंगे। दिया गया कि बिहार में प्रचलित लोकगीतों के कितने मुख्य भेद हैं। एम देखी चार, बी में छः, सी में दो और डी में देखी पाँच। तो चौदह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि चार। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलेंगे पंद्रह नंबर प्रश्न दिया गया है कि बीड़ा बजाने में परिणत होने के कारण किस सम्राट को विशेषज्ञ, अ, संगीत म-, मार्तंड कहा करते थे। चलिए एम देखी सम्राट च-, अ, समुद्रगुप्त को, बी में देखी सम्राट अशोक को और सी में देखी सम्राट चंद्रगुप्त को और डी में देखी स-, सम्राट, अ, कुमार गुप्त को। तो पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सम-, सम्राट समुद्रगुप्त को, यानी कि ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है सही जवाब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर सोलह नंबर क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर दिया गया कि बिहार के उस लोक नृत्य का क्या नाम है जिसमें अभिन-, अभिनय और गायन के साथ मूर्तियों को भी भागीदारी रहती है। चलिए तो सोलह का राइट आंसर बताएंगे। एम देगा कि झिझी, झिझिया, बी में देगा कि डोमकच और सी में देगा कि सामा चकेबा और डी में देगा कि लौंडा नाच। तो चलिए इसका राइट आंसर बताएंगे सोलह का क्या होगा, तो लौंडा नाच हो जाएगा, ठीक है, लौंडा नाच, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर दिया गया सत्रह नंबर प्रश्न, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा। प्राकृतिक और जिनोलॉजी संस्था नालंदा और धौली, अ, भु-, भुवनेश्वर के शांति स्तूप की डिजाइन किसने की थी। चलिए जो विद्यार्थी का क्वालिटी साफ साफ नहीं दिख रहा होगा तो अपना क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा। तो देखो इसका सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा उपेंद्र महारथी ने। आप लोग कमेंट करते चलिए, बहुत अच्छा। अठारह नंबर क्वेश्चन देखिए कि जिन संज्ञा से एक ही प्रकार के वस्तु अथवा व्यक्ति का बोध हो उन्हें कहते हैं। तो अठारह का सही जवाब हो जाएगा जातिवाचक संज्ञा, option number B. Next question देखिए उन्नीस नंबर दिया गया है कि सर्वनाम के कितने भेद होते हैं। हम देखिए ग्यारह, पाँच, अ, सात और छः। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि सर्वनाम के छः भेद होते हैं, ऑप्शन नंबर डी। जो विद्यार्थी दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी उनका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बीस नंबर दिया गया कि जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताए उसे क्या कहते हैं। तो देखो जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताता है उसे हम लोग कहते हैं विशेषण कहते हैं, ठीक है, यानी कि एडजेक्टिव। तो इसका सही जवाब क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है, तो सी जो बता रहे हैं उनका सही जवाब होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि क का उच्चारण स्थान क्या है। एम देखिए ओंठ, तालु, कंठ और दांत दिया गया है। तो जो कब क कहिएगा, क क कहिए तो क्या आ रहा है, तो कंठ आ रहा है, इसका उच्चारण कंठ से होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दिया गया है बाईस नंबर प्रश्न की काल, काल का कितने भेद होते हैं, यानी जो काल होता है उसका भेद पूछा जा रहा है। जल्दी से बताइए। ए में दिया गया कि तीन, बी में दिया कि दो, सी में दिया कि चार और डी में दिया गया कि, अ, पाँच। तो आप लोग जानते हैं कि टेंस या फिर काल कितने भेद होते हैं, तो तीन भेद होते हैं, यानी बाईस का राइट आंसर क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा तीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दिया गया है कि तेईस नंबर क्वेश्चन की सोना शब्द का निम्नलिखित में से कौन पर्यायवाची शब्द है। सोना का पर्यायवाची पूछा जा रहा है तो ए में देखिए फड़ी, बी में देखिए केसी, सी में नृप दिया गया है और डी में कनक दिया गया है। तो सोना का आप लोग जानते ही हैं कि कनक होगा, यानी ऑप्शन नंबर डी आप लोग भी बता रहे हैं, बहुत अच्छा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर चौबीस नंबर देखिए दिया गया है कि थोड़े दिन का सुख निम्नलिखित में से किस मुहावरे का अर्थ है। तो देखो चौबीस का क्या होगा, तो चौबीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि चार दिन की चांदनी, थोड़े दिन का सुख, यानी कि थोड़े दिन का सुख मतलब चार दिन का चांदनी, ठीक है, गजब। चलिए ऑप्शन नंबर बी मारिएगा, सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया पच्चीस नंबर, पेट में चूहे कूदना मुहावरे का अर्थ है, मतलब पेट में चूहा कूदना, इसका मतलब क्या हुआ, तो भूख लगना, ठीक है, ये समझ में आ रहा है आप लोग को। चलिए हम देखिए चूहा खेल, चूहा खा लेना, ठीक है। बी में दिया गया है कि जोर की भूख लगना, और सी में देखिए भारी विपत्ति आना, और डी में दिया गया कि खत्म होना। तो आप लोग चूहा खा लीजिएगा, ठीक है, पेट में चूहा कूदना यानी कि पेट में चूहा खा लेना, ये ना होगा, ठीक है, जोर से भूख लगना होगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है छब्बीस नंबर क्वेश्चन की रात और संध्या के बीच की बेला इस काव्य खंड के लिए एक शब्द है। तो छब्बीस का सही जवाब बताना है, मैं देखिए गोधली, बी में संगम दिया गया है, सी में दिया गया सुखद, और डी में देखिए अभेग, ठीक है। तो छब्बीस का राइट आंसर क्या होगा, तो छब्बीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि संगम। देखो आप लोगों को पच्चीस प्रश्न का ही जवाब देना है, मैं आपको तीस प्रश्न का जवाब दूंगा, जो मन करे वो पच्चीस जवाब आप लोग दीजिएगा, ठीक है। चलिए सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि सिनेमा शब्द का लिंग क्या है। तो सिनेमा शब्द का लिंग क्या है, तो सत्ताईस का राइट आंसर क्या है, ए में देखिए स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, अभयलिंग, और डी में देखिए इनमें से कोई नहीं। तो सिनेमा शब्द का जो है ना वो हो जाएगा पुल्लिंग, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। सब विद्यार्थी एक बार कमेंट में ठीक है लिखिए तो एक बार, ठीक है, सबका हम कमेंट देखेंगे, ठीक है लिख देना है बस, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए अट्ठाईस नंबर प्रश्न देखिए सदैव शब्द का संधि विच्छेद है। सदैव शब्द का संधि विच्छेद क्या है, एम देखिए स प्लस देव, बी में देखिए सादा प्लस देव, और सी में देखिए सादा प्लस एव, और डी में देखिए सदैव प्लस व। तो इसका सदैव का होता है सादा प्लस एव, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए चलिए ठीक है ना। चलिए उनतीस नंबर क्वेश्चन है कि मानवीय शब्द में जुड़े प्रत्यय के लिए कौन विकल्प सही है। एम देखिए य, बी में देखिए ई, और सी में देखिए वी, और डी में देखिए ई। तो क्या होगा बाबू, तो जब राइट आंसर बता रहे हैं आप लोग कि ई होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए तीस नंबर क्वेश्चन यहाँ पर कट गया है क्या, चलिए यहाँ पर कट गया यहाँ पर देखिए, ठीक है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ परिवर्तन शब्द में कौन सा उपसर्ग है। तो परिवर्तन शब्द में उपसर्ग जो है वो होता है परि, यानी उपसर्ग जो आगे लगकर शब्द को बदलता है और प्रत्यय जो पीछे लग, लगता है। तो आगे तो आपको दिख रहा है कि परि है, यानी ऑप्शन नंबर बी में दिया दिया था परि, यानी कि ऑप्शन नंबर बी होगा तीस का, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में आपको सब्जेक्टिव लेकर आया जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों को क्या करना है, हमारे चैनल का लिंक चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और whatsaap group का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप लोग whatsaap group में ज्वाइन कर लेते हो तो वहाँ पर आपको इसका सब्जेक्टिव का पीडीएफ दे दिया जाएगा, ऑब्जेक्टिव का भी ऑब्जेक्टिव का भी दे दिया जाएगा, ठीक है। आंसर की भी वहाँ पर दे दिया जाएगा whatsaap group में। तो वहाँ पर कैसे जुड़ोगे, तो वहाँ पर जुड़ोगे, मेरा नंबर है वो ले लीजिए, या फिर आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, ग्रुप का लिंक, वहाँ से जुड़ जाइएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो व्हाट्सअप नंबर है वो है बासठ जीरो सत्तर बत्तीस सात सौ बीस। इस पर आपको मैसेज हाय सर लिखकर भेजना है मैं आपको वहाँ पर जोड़ दूंगा, ठीक है। ग्रुप का लिंक दे दूंगा, तो वहाँ से आप लोग जुड़ जाइएगा। या देखिए सब्जेक्टिव वीडियो जब भी आएगा तो इस प्रकार से यहाँ पर नीचे सब्जेक्टिव लिखा रहेगा, यहाँ पर भी सब्जेक्टिव लिखा रहेगा, यही थंबनेल रहेगा सब्जेक्टिव वीडियो का। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पहले से ही सब रेडी करके रखा हुआ है, ठीक है। तो चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, अपना ख्याल रखिएगा, टेक केयर। संस्कृत का भी बहुत जल्द लेकर आ रहे हैं, तो आप लोग सब्सक्राइब कर लो ताकि जब भी लेकर आएंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन चला जाएगा, ठीक है। चलिए, thank.